जंगली कुत्ते जिनें अफ्रकी जंगली कुत्तों के रूप में भी जाना जाता है जट्ट सामाजिक संरचनाओ और उलेखनिय शिकार रणनीतियों वाले आकरशक प्राणी हैं हालाकि उनकी शिकारी रणनीती तीवर हो सकती है ये समझना महतकून है कि वे अपनी आवासों क के भीदर पारिस्थितिक संतुलन बनाय रखने में महतकून भूमी का निभाते हैं ये जानवर अपनी असाधरन टीमवर के लिए जाने जाते हैं वे शिकार के दौरान प्रभावशानी संचार और सभ्योग का प्रदर्शन करते हुए समनवित जुन्डों में एक साथ काम क बड़े म्रिग के बीज मुढवेड को दर्शाता है जब योरिक्स दोर्जे शिकार हैं उनका आकार और ताकत भागने की गारंटी नहीं देते हैं इस क्लिप में कुद्टों को ओरिक्स के आसपास अपनी चपरता और संख्या का उप्योग अपने लाब के लिए करते हुए दिखाया गया है यह समन्वित प्रयास और इक्स को सीमित विकल्पों के साथ छोड़ देता है जिसे अंत तहुसका अंत हो जाता है इस क्लिप में और इक्स विरूत करने का प्रयास करता है लेकिन शिकारियों के निरंतर समूह का सामना करते हुए इसके विकल्प सीमित है श और पैक रण नीती का उप्यों करते हुए, बड़े जानवर को नीची गिराने के लिए मिलकर काम करते हैं। एक बार जब औरेक्स को वश में कर लिया जाता है, तो कुद्ते पूरे शिकार को खा जाते हैं। इस क्लिप में यह मुढभेड लगातार और समन्वित शिकारियों ध्वारा, सामना के जाने पर बड़े शिकार जानवरों के सामने आने वाली चुनोतियों पर प्रकाश डालती है। औरेक्स के दुर जेस लिंग एक मूलेवान रक्षा होते हुए थी, इस उदारण में पैक की रण नीथी पर कभू पाने के लिए पर्याप नहीं थे। इस क्लिप में तनावपोन गतिरोध में 6 आवारा कुद्टों का सामना एक बड़ी मौनिटर छिपकली से होता है। जुन्ट से गेरी छिपकली संख्या में कम होने के बावजूत बहादुरे से अपना बचाव करती है। एक गुद्टा छिपकली पर हमला करने का प्रयास करता है। शिपकली की भगल को काटता है, जबकि दूसरा उसकी पूंच पकर लेता है, जिससे समोह में भीरम पैदा हो जाता है। शेश चार कुद्टे मुख्य रूप से भौनते हैं। मुखर समर्थन प्रदान करते हैं लेकिन सीधे तोर पर शामिल नहीं होते हैं। शरण की तलाश में शिपकली पानी में गोता लगाती है। एक रण नीती जिसका उदेशिस संभर्थ तह उसकी तरा की क्षमता का उप्योग करना है। हाला की जिद्धी कुट्टे लगातार उसे वापस जमीन पर खीच रहे हैं। शुक्रवार है एक इंसान हस्तक शेप करता है। कुट्टों को डराता है और ठकी हुई छिपकली को आराम देता है। इस क्लिप में तनावपोन मुढभेड में दो कुट्टे खुद को एक। शिपकली अपने लची लेपन का प्रदर्शन करती है और अपनी स्वयम के पलटवार शिरू करती है। इस क्लिप में कुट्टों में बड़ा पिट बुल शिपकली को पकड़कर की चडवाले क्शेत्र से बाहर निकालने में काम्याब हो जाता है। मुढभेड का परिनाम जलहरन पर पड़ी है। शरण की तलाश में वे एक जाड़ी के पीछे भागती है। उन्हें सफरतापूरवक तब तक पकड़ती है। जब तक कि वे रुची नहीं खो देते है। संभवता आसान शिकार की ओर आकर्शित हो जाते हैं। संभवता अपनी प्यास बुझाने क के लिए। पानी की तलाश में वाटरबक जोन्स बांध की ओर भागता है। इस क्लिप में दूसरा वाटरबक उतना भागय शाली नहीं होता। है। उसी जुन द्वारा पीछा के जाने पर इस दुर्भाह पुन जानवर को उसके अजन में बच्छडे के साथ तुरंत पार करते हुए देखाया गया है। पानी में उनका पीछा करने के बाद एक छोटा सा जल हिरन तरियाई घोड़ों के एक समोह से बचते हुए। वकड से बचने में काम्याब रहा। कई घंटों के बाद जंगली कुत्तों ने पीछा करना छोड़ दिया। जिससे मा और उस शिकारी तुरंट किनारे पर पहुँच जाते हैं और दूर भगाई जाने से पहले अपने शिकार को खा जाते हैं। जुन शव को पानी की किनारे तक हिजने में काम्याब हो जाता है। और दावत करना शुरू कर देता है। नमबर 2. जंगली कुत्ता अटैक लकरबगा एक कठिन चुनौती का सामना करते हुए एक अकिला लकर्बगात खोद को जंगली कुत्तों के ज्चुन से गिरा हुआ पाता है लकर्बगा अपना बचाओ करने का प्रयास करता है लेकिन हर तरफ से हमले होने के कारण हमलावरों की भारी संख्या भारी साबित होती है गंभीर स्थिती के बावजूद लरकर्बगा उलेकिन अलचिलापन तदर्शित करता है शांत रहता है और लंबे समय तक अपनी जमीन पर खड़ा रहता है हाला की दिखाई देने वाली चोटे और कुछ कुट्टों के सूंगने के विवहार से पता चलता है कि लकडबग्ये की ताकत कम हो रही है दुखत बात ये है कि बाद में इसकी पुष्टी हुई कि जुंडने लकडबग्ये पर कभू पालिया जिसकी परिणाम स्वरूप उसकी मौत हो गई और जंगली कुट्टों ने उसे खालिया जैसे ही वार्थो क करीब हाते हैं जंगली कुट्टों की प्रवरे तिहावी हो जाती है उनके शक्ति शाली जबड़े नीचे दब जाते हैं जीवित रहने की प्रारम भी क्रिया में मांज को पार देते हैं वार्थो की एक आताश संघर्ष में छटपटा रहा है उसकी चीखें सवाना में गुंच रही है ये प्राकृतिक दुनिया की करवी सच्चाई है जहां शिकारी और शिकार एक प्राचीन रिते में बंध है अकेला वार्थो को खोद को जंगली कुत्तों के जुन से गिरा हुआ पाता है ये भचनोती पून है भारे बाधाओं के खलाफ एक साहसी प्रयास है द्रिर कुत्ते जबड़े चटकाते हुए वार्थो को हर तरफ से परेशान करते हैं एक कुत्ता पीचे के ओर खड़ी दारी ठून कर हमलों की जड़ी लगा देता है खुन निकालता है असरक्ष को महसूस करते हुए जुन आगे बढ़ता है दांतों और बालों की एक लहर वार्थो को एक राजक संघर्ष में घेर लेती है आज पहले से ही दो वोर्थोगों से निपटने के बाद जंगली कुत्तों का एक जुब दूसरी पर नजर रखता है निरंतर खोज के मार्ध्यम से वे भोजन सुरक्षित करने के उद्देश से अपने शिकार को खत्म कर देते हैं हाला कि शिकार एक अप्रत्याशित मोर लेता है वार्थो को कुत्तों के हमले से थोड़ी राहत मिले और वे हैक विकल्प चुनता है भागने की बजाए ये घास चरिजनक रूप से लंबी घास में शरण देना चाहता है जो एक अधार के कदम प्रतीत होता है ये हैरान करने वाला डवहार परेवेक्षकों को वार्थो के रणनीती पर सवाल उठाने पर मजबूर कर देता है कुछ लोग वार्थो के कारियों की व्याख्या मर्दवादी या भर्मेत करने वाले के रूप में कर सकते है जबकि अन्य उन्हें एक अधार शंतिन स्टान के प्रयास के रूप में देख सकते है दुर्भागे से एक अन्य वाथो के लिए मुझ भेड़ दुखद रूप से समाप्त हो गई क्योंकि कुट्टे सफर तापूर्वत अपने शिकार को मार गिराते हैं अपनी बुनियादी जरूरतों से प्रेरित होकर जंगली कुट्टे जीवित रहने के लिए सहज प्रवर्यती पर कारी करते हैं उनका व्यभार हाला कि क्रूर प्रतीत होता है इस पारिस्थिती की तंत्र में खादिर शिंखला की कठोर वास्तविक दाउंक को दर्शाता है जहां अस्तित्व अकसर दूसरों की केमत पर होता है दोस्तों हमें बिश्वाश है कि ऐ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो सब्क्राइब और लाइक करें ताकि हमको मोटिविट मिलें अगली वीडियो में ऐसे अच्छे टॉपिक लेकर फिर से जरूर मिलेंगी दोस्तों तब तक के लिए आप अच्छा से और सही सलामत से रहें ठ्यांक्यू